प्रेंस वेलकम बैक टो माई चानल मालेंचु ब्लोग मेरा और एक नाया ब्लोग में आप सब का स्वागत करते हो आप सब कैसे हो आशा करते हो सब कोई अच्छे होंगे तो आज का ब्लोग में यहां से ही सुरू कर रही हो काल तो जन्मस्ठमी का पूजा था और उसके बाद पूजा करके सब हम लोग मंदिर गायते रात के पारा बजे की संजी का जनम देखने के लिए तो उहां से आते आते एक डेर बच गया था तो सोने के लिए रेट हो गया था और आज सुभा बच्छों का स्कूल ट्यूसन सब था तो जल्दी उठना पड़ा था और बच्चे तो थोड़ी देर बाद आब लोगों से बात करती हूं बागे बने रही है वीडियो में आगे यहां पर देखिए मैं नहा कर आ गई हूं अभी मैं मंदिर में जो भगवन जी का मुंत्ती है उसको रग दूंगी उसके लिए यहां पर कुछ प्रॉसेस है वहीं करूंगी यहां पर देखिए जो रिचुल है वो कंपलीट हो गया है उसको बाद मैं क्या कर रही हूं यहां पर सारा जो पूल सब है ना उसको मैं माला सब निकाल ले रही हूं उसके बाद जो यहां पर पानी देखकर मैं सब साप कर दे रही हूं उसके बाद मैं मंदिर में रग दू मैं ऐसा ही करती हूं तो यही सब कर रही हूं, बंदण पूजा हो जाने के बाद बहुत सारे काम रह जाता है और कुछ दिखाज आ जाता है तो और अलग बात हैं, अब लोग देख सकते हो, यहां पर आलपुना को हम लोग पायर नहीं लगाते हैं, तो इसलिए सापकार ले र पहले मैं प्रसादी देकार राती हूं, मैं आपके प्रसादी लेकर सुभाई जिसको देना था तो लेकर चले गए ते आड़ी में जो हम लोग के परोसी जाना उपड़ और बगलवाले में रहते हैं तो उसी उनको इदेकार आते हैं आर इहां पर देने आये तो च्छात पर बारिस हो आता देखिए यहां पे जो कोबुतर है कितना सुन्दर लग रहा था तो मैं ठोड़ा बहुत विडियो करनी हूँ देख सकते हूँ कितना आच्छा लग रहा था और बारिस भी हो रहा था तो आप ही मैं नीचे जाकर बरतन भी धोलूंगी भगबंजी का जो बरतन ह यह सब अभी धो ले रही हूँ पीतमबडी से और यह आभी मैं इसमें थोड़ा सा भीम लीकुड भी डाली हूँ क्योंकि इससे क्या होता है मैं इसमें तील घ्यू सब है ना तो यह आच्छे से साप हो जाएगा इसलिए मैं डाली हूँ और यहां पर देखे मैं हाद में पीतमबडी से धुएंगे ना तो हाथ जालेगा इसलिए मैं तो क्या बोलते हैं बैंडेड लागाई हूँ और उसके बाद मेखा के पापा क्या किये उपर से थोड़ा सा प्लास्टिक भी लागा दिये कि ना भीगे ना जाले इसलिए तो यहां पर देखिए मैं बरतन धोक अगर अंदर रखे आती हो उसके बाद थोती हूँ यहां पर देखिए इसको तो काहाल तो किसुनजी में पापा इसकुत भी यहां पर तीये यहां पर देखिए साड़ा बरतन में पानी जानने के लिए रग दी हूँ अब थोरा सा फानी जर जाए जगा तो इसको फोच के अच्छे से रख दूंगी सुका कपड़ा से और ये सब कपड़ा आज नहीं धोई हूँ क्योंकि बाइस भी हो रहा ना तो ये सब कपड़ा इसलिए नहीं धोई हूँ गार का फुजा भी कल ली हूँ आद इस तरब का साड़ा कम हो गया है देखिए सब क्लीन करके यहां पे पुर्सी सब फीट कर दी हूँ क沒有 इस हूँ करूं कि यह सब कम कम हो गया है लेकिन हाथ में छोटा सा काठ लगया जब मैं फूट काटके सब को दे mistaken लए थी ना सुभा सुभाइन जो महीं कहते पापा लेकर गाय थे उंहों नहीं काठ के दिए थे लेकिन जब मैं काट रही थी ना था पर लग गया मंदलब जो वो जो बर्तन था ना उसे में चाकर इस तरफ से कैसे लगा मुझे समझ में नहीं आया तो पीछे ये पीछे काट गया तो पितम बड़ी से धूमगी इसके वज़े से मैं सोची कि प्लास्टिक लगा के तो सब बर्तन थ होना हो गया है लेकिन कपड़ा पपड़ा कुछ नहीं थोई हूं और आज दो पैर को जादा कुछ बनाना नहीं है क्योंकि चावल और टाल बनाओंगी और काल का थोड़ा सा सब्ची रख रहे हैं तो उसको गरम कर लोंगी इसलिए मैं आभी तक खाना नहीं बिठाई हूं अब भी बच दिया है बारा बच के 20 मिनिट हुआ है और बच्चे सब देर से आते हैं इसलिए मैं थोड़ा सा देर से खाना बनाती हूं लेकिन जब दूसरा कुछ बनाती हूं उसके लिए तो प्रिपरेशन चाहिए तो इसके बज़े से मैं तब जल्दी बिठा देती हूं और नहीं तो मैं ऐसे डाल चावल शिम्पील जा सब जी बनता है तो मैं थोड़ा से ढीवी भिठाती यह हूं तो बीन थी कुछ थोरी देर बाद खाल्स बनाई हूँ आर ये फुलकवी की सब्जी गरम की हूँ और ये मिंगन का घुजिया बनाई हूँ जो मसाला देकर मैं बनाती हूँ नामा खलदी काला मरीज के पावडर्स इसनीम्भू ये सब डाल के मैं बनाई हूँ आर यहां पर देखिए आन्या आ गई है तो सबजी को हाथ काट गया मेरा आकरी पूझ रही है हाथ में क्या हुआ उसको देखे यहां पर रेखिए मैं बरतन जो सुखाने के लिए पानी जाने के लिए रख दी थी ना उसका अच्छे से सुख गया था तो मैं पोज भी दी थी अच्छे से यहां पर दिये-दिये से र लोग अभी खाना खाड रहें तो तब तक मैं यहां पे बर्तन बगरा सब मैं समय लेती हूं मैं यहां पर ओभेन भी घुशा के रख देती हूं इसमें इसमेरा से पुजा के टाई में मैं निकालती हूं इसको खाना बनाने के लिए प्रसादी बनाने के लिए तो यहां पे द बारिज भी हो रहा था और इतना सारा बरतंथ होई उसके बाद हाद में भी दर्द कर रहा था हाद का जो बैंडड है वो तो खोल दी हूँ पूरा ही एकदम भीग गया था यहां पे देखिए यहां पे देखिए सारा कुछ बैक कर ली हूँ मेगा के पापा आ जाएंगे तब अब यह सब उपर रखने देने के लिए बोलूंगी और इसमें मैं एक प्लेड निकालके रखती हूँ कभी-कभी पुजा में काम आने के लिए और यह सब तो कीचेन के आल मेरी में रखती हूँ मैं और यह सब अभी उपर उठाके रखेंगे मेगा के पापा आ जाएंगे तो सब मिलका खाना खा लेंगे तो मिलती हो थोड़ी देर बाद बाद करती हूँ आभी सामके छे बच के बीजुनी ठो गया है और आज दो पैर का खाना ना हम लोग बहुत देर बाद खाये हैं मादलब तीन-दस-पंद्रा बच गया था उसके बाद मेगा कवापा आये थ खाना खने के बाद हम लोग थोड़ा सा रेस्ट कर रहे थे उसके बाद मैं बर्तन कर बर्तन बगरस ठोना हो गया है आज मेगा का चुट्टी था तो इसलिए मेगा घर पड़ी है और मैं भी यहां पर देखिए मैं आनाया को पढ़ाने बिठा दी हूँ आर यहां पर मेगा पड़ाई कर रही है और अभी दियाबाती नहीं की हूँ क्योंकि अभी साम होने वाला है फ्रेजो का दियाबाती करूंगी तो आज का वीडियो मैं यहां पर ही समप करती हूँ आप लोगों को यह वीडियो कैसा लागा कॉमेंट करके बताएगा थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में आप सब स्वास्त रहिए आच्छे रहिए बाइबाइ थैंक्स फर वाचिन